Hello and welcome to the YouTube channel of UPSC Wallah. Students, मेरा नाम नानकी बवेजा है। सो आइडली बेसिकली अभी तक हम जो हैं दो से तीन चैप्टर कवर कर चुके हैं, ठीक है ना। अब जो हम स्टार्ट करने वाले हैं एक बहुत ही, अ, पेचीदा टॉपिक, बहुत ही, अ, मीनिंगफुल टॉपिक जो है उसकी शुरुआत करने वाले हैं। और इस टॉपिक के अगर आप पूछे रूट्स कहाँ है, जेनेसिस कहाँ है, इस बारे में हमें एक ब्रीफ कहाँ पे मिला हुआ है, तो अगर आपने मेरे, अ, एनसीईआरटी के सेशंस अटेंड किए होंगे तो वहाँ पे poverty के बारे में, ये जो poverty आप देख रहे हो वहाँ पे अगर आपको याद हो तो poverty as a challenge, poverty as a challenge जो है टॉपिक दिया हुआ है। अगर आप लोगों ने नहीं देखा है वो वाला सेशन तो please go back and watch that session so that आपके लिए ये वाली क्लास बहुत इजी हो जाए, easy to understand, easy to grab the topics. But नहीं भी किया है तो कोई इशू वाली बात नहीं है, because मैं फिर से डीप डाइव करने वाली हूँ टॉपिक्स के अंदर। कौन सी सीरीज में हमारी आप सबकी favourite series which is zero to hero. And what is zero to hero? Zero आप हैं, हीरो मैं आपको बना दूंगी by the end of the series in the topic, in the subject economy. Because आप लोगों को I know डर लगता रहता है कि नहीं हो पाएगा, हो, नहीं हो पाएगा, but I bet upon this कि by the end of this series एक एक स्टूडेंट कमेंट बॉक्स में लिख रहा होगा कि ma'am economy is like a cake walk for me, economy अब बहुत इजी लगने लग गई है, economy के जो क्वेश्चंस हैं now we are very sure कि जितने क्वेश्चंस आ रहे हैं उसको हम अटेम्प्ट करके ही छोड़ेंगे। तो स्टूडेंट जल्दी से आगे बढ़ाते हैं क्लास को और मैं आपको समझा देती हूँ कि how I have divided this chapter, ठीक है ना। तो आज की जो हमारी क्लास है उसमें मैं आपके, आपके साथ poverty and inequality को डिस्कस करने वाली हूँ, ठीक है ना। सो आज के हमारी क्लास का एजेंडा होगा poverty and inequality. साथ ही साथ इसके साथ मैं आपको एक ब्रॉडर, अ, एक, एक पिक्चर तो आपको ब्रॉडर, अ, थीम समझाऊंगी और उसके बाद हम उसमें डिटेल्स डालेंगे, ठीक है ना। नेक्स्ट सेशन जो कि कल होने वाला है उसमें हम किसको डिस्कस करेंगे, उसमें हम अनएम्प्लॉयमेंट को डिस्कस करने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं, श्री गणेश करते हैं हमारे poverty वाले चैप्टर को, ठीक है ना। तो ये लिख दिया मैंने यहाँ पे poverty, ठीक है ना। अब मैं आपसे पूछूं या आप मुझसे पूछे, मैं तो आपसे क्या पूछूंगी, आप ही मुझसे पूछेंगे कि मैम इस टॉपिक की पहले तो रेलेवेंस बताओ, ठीक है ना। तभी तो आप एक बार एक, एक, एक हॉलिस्टिक अप्रोच फॉलो कर पाओगे, अ, किसी भी पर्टिकुलर टॉपिक के लिए जो economy में आ रहा है, क्योंकि जब तक आपको इंपॉर्टेंस नहीं पता होगी तब तक आप एक सेंसिबल एफर्ट नहीं मार पाओगे उस पर्टिकुलर टॉपिक के लिए। So if I talk about poverty, unemployment नहीं, सिर्फ poverty, poverty की बात कर रही हूँ, ठीक है ना। Poverty प्लस inequality ले लो, ठीक है ना। तो <clears throat> अगर पहले poverty की बात करूं तो poverty प्रीलिम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, but for mains if you talk about mains के लिए इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है ना। Poverty as a subject, poverty as a theme, ठीक है ना। If I talk about inequality तो yes again not very important, not very important from the prelims perspective, it is very important from the mains perspective and not from GS3 point of view. GS3 में क्या है आपका economy आता है, ठीक है ना। It is important from Indian society point of view also. जो इंडियन सोसाइटी, सोशल जस्टिस ये सब पढ़ते हो आप, उसके पर्सपेक्टिव से भी inequality बहुत इंपॉर्टेंट है। तो स्टूडेंट्स एक चीज ध्यान रखना, जो आप ये जितने भी बच्चे ये जीरो टू हीरो वाली सीरीज देख रहे हैं, do not consider this entire series कि ये सिर्फ मुझे प्रीलिम्स रेडी करा देंगे। नहीं नहीं नहीं, मुझे आपको प्रीलिम्स रेडी कराना यहाँ पे एजेंडा नहीं है। मुझे आपको prelims plus mains plus interview तक रेडी कराना है। एक ढांचा क्रिएट करके देना है आपके दिमाग में कि कल को कोई भी आप एडिटोरियल पढ़ते हो, आ, कोई आर्टिकल पढ़ते हो, तो आपको पता होना चाहिए कि ये जो एडिटोरियल मैंने पढ़ा है किसी न्यूज़पेपर में, इसमें से जो पॉइंट्स निकल रहे हैं ये मेरे कौन से टॉपिक में जाके फिट बैठ जाएंगे, कि मेरे वो जो नोट्स हैं वो इंटरलिंक्ड हो करंट अफेयर्स से, ठीक है। मान लीजिए आ, मैं आपको आ, कोई अभी जब हम poverty पढ़ेंगे, एग्जाम्पल दे रही हूँ स्टूडेंट्स, इन चीज़ों पे ध्यान देना, इन निटिग्रिटीज पे, इन इंट्रिकेसीज पे। मान लीजिए अभी हम जब poverty पढ़ेंगे तो कोई ए, एक टॉपिक इसमें से आएगा, वेज टू मेजर poverty, ठीक है ना। तो आपने मान लीजिए इंडियन एक्सप्रेस में कोई एडिटोरियल पढ़ा कि जिसमें अभी जो प्रेजेंट तरीके हैं poverty को कैलकुलेट करने के, उसका उन्होंने क्रिटिकल एनालिसिस कर रखा है, ठीक है ना। तो अब आपको पता ही नहीं है जब कि poverty में हमको किस डेप्थ और कौन से डायमेंशन में पढ़ना है, तो वो एडिटोरियल आपके सामने आएगा भी तो आपको पता नहीं चलेगा कि ये एडिटोरियल में से मुझे पॉइंट्स निकालने हैं और अपने मेंस के नोट्स में डालने हैं, ठीक है ना, जब तक आपको ब्रॉडर डायमेंशंस ही नहीं पता होंगी। तो इसलिए प्लीज इस पर्सपेक्टिव से इस सीरीज का हिस्सा ना बनिए कि प्रीलिम्स निकल जाए, नहीं, prelims plus mains plus current affairs को इंटरलिंक करेंगे, प्लस पीवाईक्यू को भी बीच में डालेंगे, प्लस बीच में आंसर राइटिंग भी सिखाऊंगी। एक बार पढ़ेंगे, तबीयत से पढ़ेंगे और सब कुछ साथ लेके चलेंगे, ठीक है। अच्छा, तो हम बात कर रहे थे poverty प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, नहीं इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, मेंस के लिए इंपॉर्टेंट है। Inequality GS economy GS three के लिए नहीं <coughs> बल्कि जहां पे इंडियन सोसाइटी, सोशल जस्टिस, वहां पे भी तो it, it is all about inequality. Society में आप क्या बात कर रहे हो कि there is inequality that exist, उसको क्या करने के लिए गवर्नमेंट ने क्या मेजर्स लेके आई है, उसका क्या इम्पैक्ट पड़ रहा है on the different people in the society. तो आपका वहां का आंसर होलिस्टिक बनाने के लिए अगर आप जीएस थ्री में से वहां पॉइंट्स लिखोगे तो आपका जो आंसर है वो मल्टी डायमेंशनल हो जाएगा, और that is where and that is where you will secure extra edge towards extra edge over the others, ठीक है। चलो तो ये बात खत्म हुई। अब बात करते हैं कि हमारा जो क्लास का स्ट्रक्चर होगा वो कैसा होगा। Poverty के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है ना। एक बार, अ, just we'll have a brief कि जो नाइन्थ की एनसीईआरटी में ना टॉपिक का नाम था poverty as चैलेंज। Poverty को चैलेंज बोला गया है तो डेफिनेटली कोई रीजन होगा, ठीक है ना। रीजन होगा कि poverty वर्ड के साथ चैलेंज यूज किया गया है, definitely something they would be challenging about this particular concept of poverty, ठीक है ना। So there will be a brief introduction, then we'll talk about as to what poverty is, what is poverty, ठीक है ना, what is poverty, who are poor, who are poor, <coughs> ठीक है ना, पुअर कौन है, ठीक है ना, हम आइडेंटिफाई कैसे करते हैं, how do we identify poor, कैसे कैटेगराइज करें कि तुम पुअर हो और मैं नहीं हूं, या मैं पुअर हूं या तुम नहीं हो। We need some mechanism, we need some measures, we need some methodology, we need some formulas. तो उसके ऊपर हम थोड़ी सी रोशनी डालेंगे, ठीक है ना। जो तरीके बने हुए हैं existing to identify poor, to identify the poverty line, उसमें फ्लॉज क्या है, ड्रॉबैक्स, ठीक है ना, क्योंकि कोई चीज परफेक्ट तो होती नहीं है, तो उसमें कुछ ड्रॉबैक्स है भी, और अगर है तो क्या है, उसके ऊपर क्या सजेशंस और क्या इम्प्रूवमेंट्स हैं, क्या सजेशंस क्या इम्प्रूवमेंट्स हैं, ठीक है ना। फिर आज तक गवर्नमेंट ने क्या है, क्या किया है to improve the situation, government steps, government steps to improve the situation. And last what we'll discuss is, last we'll discuss about the inequality in society. How do we measure कि भाई inequality exist कर रही है, तो इसमें लॉरेंस कर्व और जिनी कोफिशिएंट, इन दोनों के बारे में बात करेंगे। तो ये ब्रॉडर डायमेंशन है। अब मान लीजिए कि कभी भी, कभी भी आप कोई एडिटोरियल पढ़ रहे हो, ठीक है ना, कहीं पे कोई नया डेटा आया with respect to poverty, you know कि आपको कौन से आपने नोट्स बनाए थे, वो डेटा उठा के आपको कहाँ डालना है, क्योंकि आपको स्ट्रक्चर पता है, आपको फ्लो पता है कि किस कैसे मेरी क्लास फ्लो हुई थी, आपको दिमाग में फ्लो बैठा हुआ है कि अच्छा ठीक है इस तरीके से जो है मुझे किसी भी टॉपिक को अप्रोच करना है, ठीक है। सो पहले स्टार्ट करते हैं ब्रीफ इंट्रोडक्शन से, ठीक है। सो ब्रीफ इंट्रोडक्शन की बात करें तो व्हाट इज poverty. तो poverty अगर आपको याद हो, poverty एज अ चैलेंज बोला गया है इसको क्लास नाइन्थ की एनसीईआरटी में इटसेल्फ। वहां पे अगर आपको याद हो, ठीक है ना, अगर आपको याद हो तो वहां पे, अ, दो फिक्शनल कैरेक्टर्स की बात करी गई है, लखा सिंह एंड राम शरण सिंह।
तो वो दो स्टोरीज से क्या पता आता है, कुछ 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 डायमेंशंस निकल के आते हैं poverty के। क्योंकि इसमें जैसे अगर राम शरण की, I I I am very sure आपने नहीं देखी होगी क्लास नाइन्थ की एनसीईआरटी वाला वीडियो। एनीवे चलो मैं बता देती हूँ। तो दो फिक्शनल कैरेक्टर होते हैं नाइन्थ की एनसीईआरटी में, राम शरण एंड लख, लखा सिंह। तो राम शरण जो है वो अर्बन एरिया में रह रहे हैं, एक कमरे का घर है उनका, चार छः जनों की फैमिली है, बच्चों को पढ़ाने के लिए पैसे नहीं है क्योंकि बहुत कम सैलरी आती है, दो टाइम का खाना अरेंज करना भी अपने आप में एक टास्क बना हुआ है। तो जब खाना अरेंज करना अपने आप में टास्क बना हुआ है तो जूता चप्पल खरीदना या कपड़े, नए कपड़े खरीदना was a luxury for them. At the same time there is a family living in गाँव, इन रूरल एरिया, जो जिसमें कैरेक्टर का नाम होता है लखा सिंह, ठीक है ना। उसकी भी कुछ कुछ बताई हुई है कि भाई लखा सिंह के पास खुद का लैंड नहीं है, लैंडलेस लेबर है, किसी के यहाँ पे काम करता है, आ, काम करने के बदले में उसको पचास रुपए तनख्वाह मिल जाती है, और या फिर कभी कभार तनख्वाह भी नहीं मिलती उसको, कोई मतलब कुछ फूड ग्रेन्स दे देता था, ठीक है ना। मतलब उसके पास उसे ये भी नहीं पता कि आज काम करने के बाद उसको सैलरी मिलेगी, मतलब पैसे मिलेंगे या कुछ इन काइंड मिल जाएगा, कोई फ्रूट की टोकरी मिल जाएगी या कोई एक किलो गेहूं मिल जाएगा या थोड़ा सा चावल मिल जाएगा, ठीक है ना। दैट फैमिली, उस फैमिली बिकॉज वहां पे स्टेबल इनकम पता ही नहीं है, रेगुलर इनकम नहीं है, so that family does not even know कि खाना दूर की बात है, दे मतलब खाना ही अरेंज नहीं हो पाता उनके लिए, तो साबुन खरीदना नहाने धोने के लिए दैट वाज ऑल्सो लग्जरी। तो इन दोनों फिक्शनल स्टोरीज से निकल के आती हैं what what could be the what could be the instances of poverty. Poverty को किस किस नजरिए से देखा जा सकता है? लैंडलेसनेस के नजरिए से कि आपके पास जमीन नहीं है, आपके पास रेगुलर जॉब नहीं है, आपको नहीं पता कि आप दो टाइम का खाना भी खा पाओगे कल सुबह उठ के, कल के दिन में कि नहीं। आपके लिए जूता चप्पल, मकान छोड़िए, जूता चप्पल, uh, मतलब अपने ऊपर कपड़े ओढ़ना भी एक लग्जरी है। साबुन इज अ बेसिक नेसेसिटी, ठीक है ना। आपने कभी सोचा भी नहीं होगा कि साबुन खरीदने से पहले भी हम सोचते हैं क्या, yes, but for some people it is a luxury, because आप पहले साबुन खरीदना पसंद करोगे, अपने पेट में खाना डालना पसंद करोगे। सो, उन दो स्टोरी से निकल के आती है different perspectives of poverty, because usually हम poverty को किस नजरिए से देखते हैं कि poverty मतलब आपके घर में तनख्वाह नहीं है। अरे वो तनख्वाह नहीं है, पैसे नहीं है, तो उसके क्या-क्या इम्प्लीकेशंस, क्या-क्या डायमेंशंस निकल के आ सकते हैं। कि ये एक भी डायमेंशन हो सकता है कि मुझे सेकंड मील दिन में लेना है, uh, वो सोचना पड़ेगा, या मुझे ये सोचना पड़ेगा कि मैं सिर्फ रोटी खा लूं क्योंकि I can not afford to buy vegetables in the market, मैं सब्जी खरीदना अफोर्ड नहीं कर सकती, सिर्फ गेहूं की रोटी बना के खा लूं उतना ही सफिशिएंट है क्या। तो there are different dimensions to poverty, ठीक है ना। तो अब स्टार्ट करते हैं। ये मैंने आपको ब्रीफ दिया, एनसीईआरटी ब्रश अप कराई, ठीक है। अब देखते हैं कि और क्या हमको डेवलप करने हैं कॉन्सेप्ट्स अबाउट poverty.
So poverty एक ऐसी situation, it is a state in which person or a community lacks the financial resources. सबसे common, सबसे पहली चीज दिमाग में क्या आती है poverty सुनते ही, मेरे पास financial resources नहीं है to fulfill what? To fulfill the basic necessity of life. ठीक है ना। सबसे ये सबसे सबसे नैरो पर्सपेक्टिव है poverty का, जो हर एक स्टूडेंट, भले वो UPSC एस्पिरेंट हो या नहीं हो, उसको ये तो पता ही है भैया फाइनेंशियल मीन्स नहीं है to the ends. But since you are an UPSC aspirant, ठीक है ना, या आप कोई स्टेट का एग्जाम लिख रहे हो, ठीक है ना, आपका जब तक अप्रोच मल्टी डायमेंशनल नहीं होगा वो आपके आंसर्स में रिफ्लेक्ट नहीं होगा, ठीक है ना। अब थोड़ा आगे अपने गेम को अप करते हैं। It is what? It is hunger, it is lack of shelter, not being able to see the doctor, बीमार हो लेकिन डॉक्टर के पास जाना अफोर्ड नहीं कर सकते, no access to school, it is almost living like one day at a time, आज का दिन निकल जाए जैसे तैसे करके, मुझे नहीं पता कल के दिन का गुजारा कहाँ से करेंगे, आज के दिन का सोच लेते हैं, कल की कल सोचेंगे। It is almost like living one day at a time, adding और मे बी अपिंग योर गेम, ठीक है ना, लेवलिंग अप योर गेम, ठीक है। It is lack of access to education, other ba-, uh, basic service. It has, so poverty has many faces, it is not unidimensional. एक चीज मैंने जो सीखी यहाँ से, जो मैं इंट्रोडक्शन में यूज कर सकती हूँ अगर मेरा poverty पे कोई क्वेश्चन आ जाता है मेंस में, दैट poverty, और I can use it in the conclusion as well. आज से ये देखो ना, छोटे-छोटे पॉइंट मेंस के आंसर के निकलने आएंगे कि कंक्लूजन कभी poverty का क्वेश्चन आता है तो मैं ये बोलूंगी, क्योंकि मुझे इस चीज की समझ आ चुकी है, मुझे रट्टा मार के जाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मुझे इस चीज की समझ आ चुकी है कि poverty जो है इट इज नॉट यूनिडायमेंशनल, एक ही डायमेंशन नहीं है भैया उसकी, it is not unidimensional, it is multi dimensional. It is what? It is multi dimensional. तो मुझे वैसी ही अप्रोच चाहिए होगी to tackle this menace, right? Also one thing more I need to know और रिकॉग्नाइज इज कि poverty changes from time to time. This, this changes from time to time, it changes from place to place. How? Example, uh, 1970 की बात करें, अगर किसी पर्सन के जेब में 50 रुपए का नोट होता था तो अपने आप में बहुत बड़ी बात होती थी। Now do you think if I have 50 rupee note and I say अरे 50 रुपए का नोट है आज भाई के हाथ में या जेब में, तो लोग हंसेंगे, है, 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 व्हाट 50 रुपए का नोट। एंड यही 50 रुपए का नोट अगर आप 1970 में लेके घूमते तो आप भाई हाँ मतलब वजन है, हाँ पैसे वाली पार्टी है। So it changes because money is losing its value. तो poverty जो उस टाइम मान लीजिए 50 रुपए में अगर पूरा घर लोगों की तनख्वाह होती थी 50 रुपए, my, uh, I am talking about my grandfather, he used to work for, uh, for, for a government bank, he, his salary was 54 rupees. His salary was, his monthly salary was 54 rupees, which was more than sufficient at that time.
पर आज के टाइम में 54 रुपीज मतलब you are somewhere living in a very, uh, in a condition जो बहुत ही हार्डशिप के नियर है। So that is what is poverty, ठीक है ना। What are the causes of poverty, ठीक है ना। तो आप कहोगे मैम, अ, इनकम का सोर्स नहीं है, जॉब नहीं है, लैंडलेसनेस, मेरी खुद की ज़मीन नहीं है, मेरे पास सिर पे छत नहीं है, तो किराए के घर पे रह रहे हैं, वो किराया निकालने का पैसा नहीं है, ठीक है। पॉपुलेशन, ठीक है ना, पॉपुलेशन एक्सप्लोजन कैसे भाई, गांव में लोग क्या सोचते हैं भाई, चार पाँच छः बच्चे पैदा कर लो, फिर कल को जब ये बड़े हो जाएंगे तो ये लोग उतने ही हमारे साथ कमाने वाले हाथ जुड़ जाएंगे। But they fail to recognise this fact कि भाई उनको बड़ा करने, उनको कमाने लायक बनाने के लिए you have to spend money on them. उनको दो टाइम का खाना तो खिलाओगे, उनको कपड़े तो पहनाओगे, उनको बीमारी के टाइम उनका इलाज तो कराओगे, तो वो कहाँ से अफोर्ड करोगे? इतनी लॉन्ग टर्म अप्रोच क्यों रख रहे हो कि जब ये बड़े हो जाएंगे तो हमको कमा के खिलाएंगे, बट अभी जब वो पैदा हुए हैं तो, तो बच्चे हैं, उनकी देखभाल करना आपको, आपका फर्ज है और आपको उसके लिए पैसे चाहिए which you do not have. So increase in population, ठीक है ना। डिस्पैरिटीज जो एग्जिस्ट कर रही है हमारे कंट्री में सालों साल से कि कुछ लोगों के हाथ में बहुत सारे रिसोर्सेज हैं और कुछ लोगों के हाथ में सिर्फ मुट्ठी भर रिसोर्सेज हैं। प्लस कुछ कुछ, अ, हमारा बेड़ा गर्क हुआ था कि हमारे यहाँ पे जो ब्रिटिशर्स भी आए थे, तो एक तरीका होता है कि आप इस तरीके से कुछ भी रैंडम पॉइंट्स लिखो, बट अगर आप चाहते हो कि आपका आंसर स्ट्रक्चर्ड दिखे, लेट्स सपोज अगर आपके सामने सिंपल क्वेश्चन थ्रो करती हूँ, explain the causes of poverty in India, so आप सीधा बुलेट पॉइंट्स ये भी लिख सकते हो, और what you can do is you can write that the causes of poverty can be divided under following heads, ठीक है ना। Causes of poverty, causes of poverty can be divided can be divided under following heads, which are, so there are some historical reasons, there are some historical reasons in India जिसकी वजह से इंडिया में poverty exist करती है, there are some economical reasons, there are some, uh, social reason. Social reason कैसे, जो हमारे यहाँ कास्ट सिस्टम है, कास्ट बेस्ड सेग्रीगेशन है, कुछ लोगों को बिल्कुल वंचित रखा जाता है सोसाइटी से, उनको अलाउ नहीं किया जाता to access, uh, the places, the places for public, ठीक है ना, those are societal reasons. Governmental governance में गवर्नेंस रीजंस, गवर्नेंस कैसे, there is, there is corruption, there is corruption, there is leakages in the distribution of subsidy. Leakage मतलब जिसके लिए बनाई गई थी, जिसके लिए बांटी गई सब्सिडी, उस तक पहुंची ही नहीं, रास्ते में से ही कहीं और टर्न हो गई वो सब्सिडी, किसके अकाउंट में हो गई ये पता ही नहीं चल रहा। तो आप ये चार हेडिंग बना के भी कॉजेस को लिख सकते हो, that will make your answer look more structured. आप कहोगे मैम आंसर की क्यों बात कर रहे हो, अरे छोटी छोटी बातें ही तो अभी से बताऊंगी, तब जाके ही तो तुम लोग रिफाइंड होगे, तभी तो जीरो से हीरो बनोगे। जीरो से जीरो पॉइंट फाइव पे तो लाना पड़ेगा मुझे तुम लोगों को, अचानक से हंड्रेड पे थोड़ी चले जाओगे। तो ये कोशिश करना किसी भी, किसी भी सब्जेक्ट का आंसर लिखो, clarity, try to show the clarity to the answer, the copy checker, क्योंकि मुझे क्लैरिटी है भाई कि देर आर ये, ये कैटेगराइज इस, इस तरीके से मैं कैटेगराइज कर सकती हूँ कि these were the reasons of poverty in India. Britishers आए थे, फॉल्टी ड्रैकोनियन पॉलिसीज, तीन टाइम लगान देंगे, फिर उस टाइम एक आमिर खान निकल के आता है और बोलता है कि नहीं अगर क्रिकेट मैच जीत गए तो हम टैक्स नहीं देंगे, बट कई बार ऐसा था कि आमिर खान नहीं जीत पाता तो फिर उसको तीन टाइम लगान देना पड़ता, और तीन टाइम पहले ही सूखा पड़ रहा है, पहले ही फसल नहीं उग रही है, ऊपर से तीन टाइम टैक्स और देना पड़ेगा। सो सच फॉल्टी पॉलिसीज। फिर ब्रिटिशर्स लूट पाट के भी ले गए हमें, लूट पाट के ले गए, कैसे ले गए, हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्री डिस्ट्रॉय कर गए हमारी, लेबर को, वो जो, जो जमींदार थे उनको लैंडलेस लेबर बना के छोड़ गए। So causes of poverty in India, historical reasons में आप ये लिख सकते हो, ब्रिटिशर्स की फॉल्टी पॉलिसीज, राइट। तो ये हो गए कॉजेस। तो हमने भी देखा भैया poverty होती क्या है, उसके रीजंस क्या रहे हैं, and a more structured approach to it, ठीक है। टाइप्स ऑफ poverty, दो टाइप की poverty होती है, absolute poverty and another one is relative poverty. Absolute poverty, absolute मतलब in defined terms you are poor. कैसे कि मान लीजिए अगर आपकी महीने की तनख्वाह, एक, एक जस्ट एक हाइपोथेटिकल नंबर दे रही हूँ सो that आपको चीजें इजीली समझ आए, डू नॉट गो कि मैम ये नंबर तो नहीं था, नहीं नहीं, सिर्फ समझाने के लिए। मान लीजिए कि आपकी प्रति महीना आय, हर महीने की सैलरी हजार रुपए से कम, टेन थाउजेंड पर मंथ, आपकी इंडिविजुअल सैलरी अगर हजार रुपए महीने से कम है, दैट मीन्स आप जो थ्रेशोल्ड है, जो आप थ्रेशोल्ड है, आप जो थ्रेशोल्ड है उसके नीचे रहते हो, ठीक है ना, पैसे ही नहीं है, खर्च ही नहीं कर पा रहे हो। एब्सोल्यूट poverty क्या होती है, एक रिलेटिव कॉन्सेप्ट होता है, सॉरी रिलेटिव poverty क्या होती है, एक रिलेटिव कॉन्सेप्ट होता है। <coughs> एक बार में समझ आ जाएगा समझाऊंगी तो कैसे। आप सच में पुअर नहीं हो, बेसिकली आपके पास तनख्वाह वनख्वाह, घर गाड़ी बंगला सब कुछ है, ठीक है ना। मेरे सारे दोस्तों के पास एप्पल आईफोन है, मेरे पास सैमसंग है। Am I not feeling deprived? जबकि सैमसंग कोई बुरा फोन थोड़ी है, बढ़िया टच स्क्रीन फोन चल रहा है, इतनी बड़ी स्क्रीन है मेरी उसकी, ठीक है ना, मेल वेल सब उसी से कर लेते हैं अपन, तो मीटिंग भी वही अटेंड कर लेते हैं उसी से, यूट्यूब भी उसी पे देख लेते हैं। बट मेरे आसपास जो सोसाइटी में लोग हैं, मेरे आसपास जो सोसाइटी में लोग हैं उनके पास क्या है भैया, लेटेस्ट वाला आईफोन प्रो मैक्स। तो I am not <coughs> I am not poor और I am not under poverty in literal sense और in exact sense और in absolute sense, but when I compare myself with the other, अपने स्टेटस को मैं दूसरों के स्टेटस से कंपेयर कर रही हूँ, तो भाई मम्मी उसके पास तो प्रो मैक्स है, पापा नहीं, पापा की सैलरी कहाँ जाती आती है, मुझे भी लेके दो, ठीक है ना। मम्मी कह रही है देखो इनका तो घर कितना बड़ा है, हमारा, हम तो छोटे से फ्लैट में रहते हैं, हम तो छोटे से घर में रहते हैं, हमारे घर के आगे बगीचा क्यों नहीं है, हमारी गली में तो सब, सब में सबके पास बगीचा है। तो भाई अपने आप में घर होना, that means you are not poor. But when I compare my social status, तो in a relative sense, in the relative sense, in the comparative sense, I am, I am power, I, I am under poverty. आजकल इसका best example is Instagram. Everyone is flaunting their lifestyle, especially आजकल तो और खराब कर दिया है ये इंस्टाग्राम कल्चर ने। सब अपना, अ, लाइफस्टाइल ऐसे दिखाते हैं, वो बर्थडे बना रहे हैं, फ्लैशी हॉलीडेज, अ, अ, वर्केशन, स्टेकेशन हो रहा है, ठीक है ना, वर्क फ्रॉम हिल्स हो रहा है। तो हमें लगता है सबसे, सबसे गए गुजरे तो हम ही, हमारा मैनेजर सबसे बुरा है कि हम यहाँ बैठ के काम कर रहे हैं। Because people are making you feel relatively deprived, relative poverty. नौकरी है, खुश नहीं है, लेकिन हम क्यों? क्योंकि हमें भी वर्क फ्रॉम माउंटेन्स करना है। So that is relative poverty. Best example is what social media is doing to you these days, right? चलिए, so that is types of poverty, ठीक है। तो देखा poverty क्या होती है जी, उसके कॉजेस क्या रहे हैं, and then what, what are the types of poverty. <clears throat> ये एब्सोल्यूट poverty का हमने देखा। So people who couldn't meet the criteria set in the poverty line. Poverty line is what a threshold. We'll talk about that as well. ठीक है ना? So people living below that is below poverty line. <coughs> कुछ बच्चे पूछेंगे मैम ये poverty line क्या है? ये बिल्कुल सेम लाइक इक्वेटर है, इमेजिनरी लाइन है। There is no such line drawn anywhere in any country. So it's like a benchmark, एक थ्रेशोल्ड है फॉर मेकिंग अ कंपैरिजन. जैसे कि मैंने आपको टाइम एंड अगेन बताया, मुझे किसी भी दो लोगों में या दस लोगों में कंपैरिजन करना है तो मुझे एक बेंचमार्क सेट करना पड़ेगा। या तो मैं उन दस लोगों के बीच में उनके, अ, टेंथ में कितनी परसेंटेज आई है उसके बेसिस पे कंपैरिजन करूंगी, या उनकी हाइट कितनी है, या उनका वेट कितना है, किसी किसी एक चीज को आधार मानूंगी, ठीक है ना। सो लेट्स सपोज, अ, मुझे पता लगाना है कि ये दस लोग फिट एंड फाइन है कि क्या है, देखना पड़ेगा। तो मुझे उस दस लोगों के बीच में से देखना पड़ेगा कि जो सबसे बंदा ठीक हाइट और शेप में दिख रहा है उसका वेट क्या है। मान लीजिए उसका वेट है sixty five kgs. Now I'll start comparing each and every individual. अच्छा, तेरा वेट इससे ज्यादा है, आप इस लाइन से ऊपर हो। Somebody who, who has the weight of 50 kgs, ओहो अभी तो आपको तो खाना खाने की जरूरत है ज्यादा। तो मैंने वो 65 kgs का जो नंबर सेट किया था, that is what is poverty line. तो poverty लाइन भी क्या है, एक लाइन है, एक इमेजिनरी थ्रेशोल्ड है, ठीक है ना। और आप कहोगे मैम ये कैसे इस नंबर पे आते हैं?
इस नंबर पे कैसे आया जाता है, कौन डिसाइड करता है ये नंबर? तो डेफिनेटली उसकी भी एक पूरी इवोल्यूशन, एक स्टोरी है which we'll talk about in the later part of the class. और what you need to understand is हमें कुछ बेसिक चीज़ें चाहिए सस्टेनेंस के लिए, जैसे हमें बिजली चाहिए, पानी चाहिए, खाना चाहिए, थोड़ी बहुत मेडिसिन चाहिए, कोई ये तेल, शैम्पू, कंघी चाहिए, ये सब बेसिक चीज़ें, दीज आर बेसिक नेसेसिटीज। चप्पल चाहिए, एडिडास के जूते नहीं बट लेकिन चप्पल तो चाहिए, रोड पे कैसे चलेंगे, बेसिक चप्पल। तो इन सारे खर्चों को जब हम क्लब कर देते हैं, ठीक है ना, तो हमें पता चल जाएगा कि भैया इतना मिनिमम खर्चा या इतने मिनिमम पैसे तो चाहिए हमें एक ठीक सी लाइफ, बहुत बढ़िया नहीं, एक ठीक ठाक लाइफ गुजारने के लिए, राइट। अब कुछ लोग जो उतने पैसे भी नहीं अरेंज कर पा रहे हैं, जुगाड़ पा रहे हैं, that means they are below that threshold, below that poverty line. And जो लोग उस थ्रेशोल्ड के ऊपर है, दैट डज नॉट मीन कि they are rich. There are people who are just living just above that threshold. हजार रुपए जो निकाला था मैंने महीने का खर्चा, हो सकता है किसी के पास हजार या ग्यारह सौ रुपए, तो दैट डजेंट मीन कि वो लोग रिच हो गए। They are called just living above the poverty line. तो कंफ्यूज मत करना कि जीरो और वन पे मत चलना कि जो poverty लाइन से नीचे हैं वो गरीब हैं, जो poverty लाइन से ऊपर हैं वो अमीर है। नहीं नहीं, life and economy does not work this way, ठीक है। सो poverty लाइन क्या है, सबसे पहले हमने देखा it is it is so it is a basic minimum which is needed. अच्छा नहीं, पहले ये देख लेते हैं। To sustain life every person requires some basic minimum calories to sustain, some basic minimum expenditure to incur, ठीक है ना। This basic minimum which is needed is defined as poverty line. Basic minimum keeps changing from place to place. हो सकता है आप आज से 20 साल पहले की बात करो, ठीक है ना, इंटरनेट होना लग्जरी होती थी, किसी घर में वाईफाई होता था ना तो अपन कूद के उस फ्रेंड के घर पहुंच जाते थे कि इसकी मम्मी ने वाईफाई लगवा के दिया है। I am talking about 2005, 2006, 2007, वो वाले टाइम में। आप लोग तो क्या सीधा इंटरनेट वाले ज़माने में पैदा हुए हो, लेकिन when I was doing my, I was completing my schooling, किसी घर में वाईफाई होना लगता था भाई, मतलब एक तो पहले तो पेरेंट्स से फ्रीडम मिलना, प्लस पेरेंट्स की इतनी पॉकेट होना कि भाई वो वाईफाई लगवा के दे रहे हैं अपने बच्चे को घर में कि भाई कंप्यूटर डायरेक्ट। उस टाइम दोज पीसीज, पर्सनल कंप्यूटर्स होते हैं, लैपटॉप वैपटॉप तो वही उस टाइम बहुत बड़ी दूर की बात होती थी। तो वाईफाई होना, इंटरनेट की एक्सेसिबिलिटी होना was a dream. But now you talk about today, आज अगर आपके पास इंटरनेट नहीं है, that means you are deprived from a very basic thing. Internet availability, internet की availability is like a basic necessity. Internet is no more a luxury now. तो poverty का जो कॉन्सेप्ट है, एज इन व्हेन, जैसे जैसे economy, जैसे जैसे हमारी लाइफ इवॉल्व हो रही है, this will all, this is also evolving, this is also changing, ठीक है। So the basic minimum keeps changing from time to time, it it changes from place to place also. People spending consuming the th-, below the threshold are termed as below poverty line. ऐसे लोगों को क्या बोला जाता है, these people are living below the poverty line, ठीक है। प्रैक्टिस क्वेश्चन, अच्छा, सो सबसे पहले तो accolades for all of you, accolades और तालियां। बहुत सारे बच्चे कमेंडेबली जो हैं कमेंट बॉक्स में आंसर्स प्रोवाइड कर रहे हैं, एंड अगर आप लोगों ने थोड़ा सा भी गौर फरमाया होगा, जिन जिन बच्चों के आंसर सही हैं उस पर मैं लाइक जरूर प्रेस करती हूँ, कुछ कुछ को तो रिप्लाई भी करती हूँ, बट कुछ जिनके आंसर सही हैं आई मेक श्योर कि उन, उन कमेंट्स को मैं लाइक ज़रूर दबाऊँ, ठीक है ना। तो इसी तरीके से लगे रहिएगा, इसी तरीके से ये छोटे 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 स्टेप्स लेते रहिएगा, and definitely we will turn out to be hero one day, right. चलिए, सो हु कैलकुलेट्स, तो मेरा क्वेश्चन है आप सबसे, जिसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में देने वाले हो, who calculates the poverty line in India. India में जो ये poverty लाइन है, ये जो लाइन, इमेजिनरी लाइन या जो बेंचमार्क है, जो थ्रेशोल्ड है, बेसिकली हु कैल, किसका जिम्मेदार, जिम्मेदारी है, किसका जिम्मा है, ठीक है ना। चलिए, measures to estimate absolute poverty, ठीक है ना। तो हम क्या है बेसिकली एब्सोल्यूट poverty, देख दो कॉन्सेप्ट्स थे, एब्सोल्यूट एंड रिलेटिव poverty. अभी रिलेटिव तो चेंज होता रहता है, मैं जिस सोसाइटी में मूव करूंगी it will depend upon that, but absolute poverty कैसे कैलकुलेट करी जाती है, how do we calculate that, we need to learn something related to that. So how do we calculate, uh, there are certain measures, कुछ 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 तरीके बने हुए हैं टू कैलकुलेट और एस्टिमेट दी एब्सोल्यूट poverty, जिसमें से फर्स्ट वन है हेड काउंट रेशियो। इन रेशियोज को in what sense do they make, इनको ध्यान रखना, ठीक है ना। अब हम घुस चुके हैं यहाँ पे। अगर आप देखोगे क्लास में स्टार्टिंग में मैंने क्या बताया था, how are, who are poor, how are we identifying that, I identifying them. तो कोई वेज मेथोलॉजीज बनी हुई है, उन वेज एंड मेथोडोलॉजीज को ही पढ़ रहे हैं, बाद में देखेंगे उन मेथोडोलॉजीज के साथ प्रॉब्लम क्या थी, ठीक है ना, उन, उनके लिए क्या नए इंप्रूवमेंट, क्या नया स्कोप है, ठीक है ना, how to improve them. So first one is head count ratio. So basically head count ratio में क्या पता चलता है, it tells the number of people living below poverty line, कितने लोग बिलो poverty लाइन रह रहे हैं। तो इसको कैलकुलेट करने के लिए first the number of people living the below poverty line is, is identified and it is divided by total population. आपकी टोटल पॉपुलेशन, हाँ, इंडिया में जितनी टोटल पॉपुलेशन है उसमें से कितने प्रतिशत लोग बिलो poverty लाइन के नीचे हैं, वो कैसे पता चलता है, that is being depicted by head count ratio, ठीक है। तो 1977 की बात करें तो 61% लोग were below poverty line, but thanks to the concreted effort by the government, <coughs> thanks to the steps taken by them, thanks to the, uh, interventions done by the government, कि ये जो रेशियो है it is definitely different for urban and rural area. ये भी मैं बता दूं, अर्बन एरिया में हेड काउंट रेशियो डिफरेंट है विजावी <coughs> रूरल एरिया। <coughs> बट अगर हम ओवरऑल नंबर देखें तो नाइनटीन नाइंटी, 1977 में ये आप लिख सकते हो, जब आप किसी गवर्नमेंट स्कीम के बारे में बात कर रहे हो, अ, ऑन poverty, तो आप लिख सकते हो कि यस गवर्नमेंट स्कीम्स जो हैं दैट हैज प्रूव्ड बेनिफिशियल। कैसे कि भाई 1977 में, यस, यस 77 में अगर हेड काउंट रेशियो एचसीआर की बात करें तो that was 61%, but now that has got reduced to 25%। भाई अर्बन रूरल नहीं याद रहता, लेकिन ये नंबर याद करना जरूरी है। क्यों? क्योंकि मेंस के आंसर में लिखोगे तुम, मेंस के आंसर जब पढ़ोगे, मेंस के आंसर की जब आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करोगे तब ये जरूरी है। ठीक है, हेड काउंट रेशियो हो गया। Poverty gap ratio, poverty gap ratio में क्या देखते हैं हम? It is the difference between the poverty line, poverty line and the average actual monthly consumption expenditure of a below poverty household. ठीक है ना, मान लीजिए <coughs> poverty लाइन 1000 है और आपको पता चल रहा है जो below poverty line फैमिलीज है ना, ये महीने का सिर्फ कितना ही खर्च कर पा रही हैं, ये महीने का हार्डली जो है 300 रुपये खर्च कर पा रही हैं। तो कितना गैप है भाई, इतना तो मिनिमम चाहिए था, इतना भी नहीं कर पा रही तो कितना कर पा रही है, 300 रुपये ही कर पा रही है। तो डिफरेंस कितना है, 700 रुपये का। तो 700 divided by poverty line, poverty gap ratio, ठीक है ना, poverty गैप रेशियो कि भाई कितना डिफरेंस है poverty line in monetary terms जो भी चल रहा है इस टाइम, ठीक है ना। Average actual monthly consumption expenditure पर बीपीएल हाउस होल्ड, एक बीपीएल हाउस होल्ड में कितना महीने का खर्चा किया जाता है, कर पाते हैं, वो लिखेंगे, माइनस करेंगे डिवाइडेड बाय poverty लाइन। इससे गवर्नमेंट को पता चल जाता है कि उनको कितने अमाउंट की हेल्प करनी है। कैसे पता चल रहा है भाई, 1000 रुपए तो मिनिमम निकाला ही हुआ था, लेकिन वो 300 रुपए तक ही अरेंज कर पाते हैं। <coughs> बीच का गैप कितना आया, 700 रुपए। तो गवर्नमेंट को ये मेक श्योर, गवर्नमेंट को पता चल जाता है कि हमें 700 रुपए तक अराउंड की हेल्प करनी है, वरना गवर्नमेंट कितना बांटती, कितना करे, कैसे करे, क्या पता लगा है कि किसी घर में 1000 रुपए की जरूरत है, किसी घर में 200 रुपए की जरूरत है, किसी में 500 की जरूरत है। तो गवर्नमेंट किस चीज को देख के आइडेंटिफाई करती है कि उनको कितना पैसा, एंड दैट इज हाउ वो बजट में से अमाउंट एलोकेट कर देती है। भाई पर हाउस होल्ड पता चल गया 700 रुपए, कितने नंबर ऑफ हाउस होल्ड्स थे बिलो poverty लाइन, इनटू करके दैट इज हाउ बजट में से खर्चा निकालती कि भाई इतना हमको खर्च करना है फॉर poverty इरेडिकेशन, poverty हटाने के लिए जो स्कीम प्रोग्राम चलाना है उसका जो खर्चा है वो कैसे निकालती है गवर्नमेंट, ऐसे poverty गैप रेशियो से। दो चीजें सीखी हमने, दो चीजें सीखी, head count ratio, poverty gap ratio. Last is squared poverty gap ratio.
Tells the degree of poverty in a given area. ये एक गिवन एरिया के लिए होती है। यहाँ पे क्या था, it is for the entire population, it is for the entire population, but this is for the, uh, this is for a particular area. This method squares the poverty gap. जो poverty गैप आया था उसको स्क्वायर करती है for each individual households. Shortcoming of the BPL squared give the very poor far more weight to people households that are far from the poverty line than those who are only few cents short. मान लीजिए एक फैमिली है, मतलब मिनिमम था थाउजेंड रुपीज, ठीक है ना, बिलो poverty लाइन। एक फैमिली है जिसका महीने का खर्चा आठ सौ रुपये वो कहीं से भी अरेंज कर लेती है, तो यहाँ पे गैप कितना हुआ, दो सौ रुपये का। एक फैमिली है जो सिर्फ चार सौ रुपये अरेंज कर पाती है, यहाँ पे गैप कितना है, छह सौ रुपये का। तो किसको ज्यादा जरूरत है, कहाँ पे गैप ज्यादा है? ऑब्वियसली यहाँ पे इस फैमिली को ज्यादा जरूरत है हेल्प की गवर्नमेंट से, right. So this family with the help of the squarity poverty gap, uh, index, this family will automatically get more aid and help from the government. So the really poor, जो जिनको सच में जरूरत है, who are away from the poverty line, will get more help as compared to जहाँ पे थोड़ा सा ही डिफरेंस है। इनको भी हेल्प मिलेगी, बट अपने आप गवर्नमेंट को पता चल जाएगा अच्छा हमें ज्यादा एफर्ट कौन से लोगों पर डालना है, ठीक है ना। यही होना चाहिए भाई, जिसको ज्यादा जरूरत है उस तक ही ज्यादा हेल्प पहुंचनी चाहिए, राइट। तो that is how, uh, absolute poverty को मेजर किया जाता है। अब चलते हैं app, so methods to estimate absolute poverty, ठीक है ना। ये तो रेशियोज थे अलग-अलग, कैसे पता चल रहे थे कि भाई तो कितनी जनता हमारी बिलो poverty लाइन है, कितना गैप एग्जिस्ट कर रहा है कि हाउस होल्ड्स में, ताकि गवर्नमेंट पता लगा रखे कितना खर्चा का शेल्व आउट करना है। एब्सोल्यूट poverty को एस्टिमेट करने के कुछ फॉर्मूलाज बने हुए हैं जिसमें बेसिकली हमको ये तीन चीजें देखनी है, यूनिफॉर्म रेफरेंस पीरियड और uniform recall period, mixed reference recall period, modified mixed reference recall period. So basically जब poverty लाइन कैलकुलेट करी जाती है, ठीक है ना, तो क्या देख रहे थे हम, बेसिकली आइडेंटिफाई कर रहे थे कि भाई एक फैमिली को अपनी लाइफ गुजारने के लिए कितना मिनिमम खर्चा करना पड़ेगा या करना पड़ता है ताकि वो एक ठीक-ठाक जीवन निकाल सके, ठीक है ना। तो हमको उसको एक पीरियड में आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कि एक महीने में या एक हफ्ते में वो कितना खर्चा उसे करना चाहिए या कितना खर्चा वो करती है। तो हमें एक टाइम फ्रेम फिक्स करना पड़ेगा, ठीक है ना। It could be seven days, it could be fifteen days, it could be three sixty five days. So that time frame which is considered for calculation of poverty line, जिस टाइम फ्रेम में हम, अ, डेटा निकालते हैं कि इतना कंजम्पशन होना चाहिए या इतनी इनकम होनी चाहिए, that time frame is called recall period, ठीक है ना। That time frame is called recall period. अच्छा, तुम लोगों ने obviously since it's not live class, but तुम्हारे मन में डेफिनेटली क्वेश्चन तो आ ही रहा होगा कि मैम इंडिया की poverty लाइन क्या है, what is the poverty line, क्या, क्या नंबर डिफाइन किया हुआ है इंडिया में कि जो पर्सन उसके पास इतने पैसे हैं वो अबव poverty लाइन, और मतलब व्हाट इज दैट बेंचमार्क। अगर मैं वर्ल्ड बैंक की बात करूं, ठीक है ना, तो वर्ल्ड बैंक का बता देती हूँ। वर्ल्ड बैंक सुना ही होगा ना नाम। वर्ल्ड बैंक <clears throat> का पहला जो डिफाइंड था 2011 में, वो बोलता था कि जिसके पास 1.90 डॉलर्स नहीं है, ठीक है ना, that person is below poverty line. But अब 2022 में <coughs> नए कैलकुलेशन के साथ 2.15 डॉलर, 3.65 डॉलर्स, 3.65 डॉलर्स एंड 6.85 डॉलर्स जो एक दिन में स्पेंड नहीं कर पा रहा है, इतना भी अफोर्ड नहीं कर पा रहा है, that is those people are below poverty line. Now ये तीन नंबर क्यों लिखे हैं? This is for the least developed countries, least developed countries, middle income countries and this is for developed countries. तो अगर आप एक डेवलप कंट्री में रह रहे हो और इतने भी पैसे अगर आपके पास नहीं हैं एक दिन में खर्च करने के लिए, अपने गुजारे चलाने के लिए, दैट मीन्स आप क्या हो, बिलो poverty लाइन हो, राइट? ठीक है, तो हम अब बेसिकली अभी, हाँ, तो हमने ये देखा और मैंने आपसे क्वेश्चन पूछ के छोड़ दिया, इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में देने वाले हो कि भाई आ, कितना खर्चा, सॉरी इंडिया की poverty लाइन क्या है, कौन एस कौन कैलकुलेट करता है वो भी पूछा है, प्लस अमाउंट क्या है, that also you have to mention. तो हम देख रहे थे रिकॉल पीरियड की बात कर रहे थे, तो जिस टाइम फ्रेम के लिए हम कंजम्पशन डेटा या इनकम डेटा निकालते हैं, that time frame is called recall period, ठीक है ना। So now what is uniform reference और रिकॉल पीरियड? सो ये जो यूनिफॉर्म रेफरेंस और रिकॉल पीरियड है ना, basically it's a thirty day time frame, ठीक है ना, तीस दिन का टाइम फ्रेम है। एंड ये uniform reference period was used in 1993 1994। उस टाइम जब poverty लाइन का एस्टिमेट होता था तो यूनिफॉर्म रेफरेंस पीरियड लिया जाता था, जिसमें टाइम फ्रेम होता था थर्टी डेज। तो थर्टी डेज में जो जो भी आप कंज्यूम कर रहे हो, जो आपको कंजम्पशन के लिए चाहिए, जैसे आपको जूता चाहिए, चप्पल चाहिए, सब्जी चाहिए, नमक चाहिए, मसाले चाहिए, दूध चाहिए, ठीक है ना, गेहूं चाहिए, उसको आइडेंटिफाई किया जाता था। बट एज एंड व्हेन चीज़ें डेवलप हुई तो समझ आई कि देर आर सर्टेन एक्सपेंसेस जो आप हर महीने खर्च नहीं करते हो उन उन चीज़ों पे। जैसे कि आप चप्पल हर तीस दिन में खरीदते हो क्या? भाई सब्जी आप हर महीने खरीदते हो, राशन हर महीने खरीदते हो, बट क्या चप्पल आप हर महीने खरीदते हो या दवाइयाँ आप हर महीने खरीदते हो? नहीं, ऐसा ज़रूरी नहीं है। तो इसके लिए एक चीज़, एक दूसरा रिकॉल पीरियड लेके आए गए, that is mixed reference recall period. तो इसमें this period, this this method was used in 1999 and 2000। ये जो मेथड है takes into account the spending on five non food items which are clothing, durable goods, education, medical expenses for a period of 365 days. क्योंकि हो सकता है आप साल में एक बार भी बीमार ना पड़ो या पड़ो तो एक बार पड़ो, तो आपका खर्चा एक बार ही हुआ मेडिसिन का, तो वो मेडिसिन के खर्चे को हर महीने क्यों कैलकुलेट करने की जरूरत है? मान लीजिए रिकॉल पीरियड जुलाई के लिए कैलकुलेट किया जा रहा था, आप जून में बीमार पड़े, ठीक है ना, तो यहाँ पे मान लीजिए सौ रुपये मेडिसिन का खर्चा आया था। तो यूनिफॉर्म रेफरेंस पीरियड में क्या हो रहा था, हर बार जुलाई के लिए, अगस्त के लिए, सितंबर के लिए हर बार सौ रुपये आइडेंटिफाई किया जा रहा था कि भाई इतने तो मेडिसिन पे लग जाते हैं। But it is not necessary कि हर महीने आप सौ रुपये की मेडिसिन कंज्यूम कर रहे हो। It is not necessary that हर महीने आप नए कपड़े खरीद रहे हो। तो इसलिए एक नया रेफरेंस पीरियड को लेके आना पड़ा, and that was called mixed reference period, ठीक है ना। फिर स्टोरी थोड़ी और आगे बढ़ी, फिर समझ आया कि नहीं नहीं अभी भी कुछ गैप्स हैं। कुछ खर्चे ऐसे होते हैं जो आप हफ्ते भर करते हो, मतलब हर हफ्ते करते हो, जैसे सब्जियां हर हफ्ते खरीदते हो। कुछ ऐसे खर्चे होते हैं जो आप साल में एक या दो बार करते हो, और कुछ खर्चे होते हैं जो आप महीने में एक बार करते हो, जैसे बिजली का बिल हर हफ्ते थोड़ी भरते हो या साल में एक बार थोड़ी भरते हो, तो हर महीने भरते हो। इंटरनेट का बिल हर महीने भरते हो, हर रोज थोड़ी भरते हो, या सात दिन में या एक साल में एक बार थोड़ी भरते हो। इसलिए जो ये मॉडिफाइड मिक्स्ड रेफरेंस पीरियड आया है, इसमें जो है तीन कैटेगरीज में डिवाइड की करे गए पीरियड को, 365 days, 7 days and 30 days. 30 days for food items, fuel, light, जो मैंने कहा ना बिजली के खर्चे, miscellaneous goods and services. 7 days भाई सब्जियां, ये जो refreshments, fruits, vegetables. 365 days footwear, education, medical expenses, durable goods, जैसे आपका जो टीवी, फ्रिज हो गया, ये सब। तो इसमें बेसिकली टाइम फ्रेम्स को अलग-अलग डिवाइड किया गया, ठीक है ना। तो कुछ poverty लाइन बोलती है भाई अब इस पे किसके बेसिस पे poverty लाइन, कुछ इकोनॉमिस्ट बोलते हैं होनी चाहिए, बट अभी तक जो मेजॉरिटी ऑफ poverty लाइन का एस्टिमेशन होता है it is on this mixed reference recall period, ठीक है ना।
चलिए अब हम चलते हैं poverty estimates in India, ठीक है ना। हमने देख लिया तरीके क्या होते थे, अब देखते हैं आज तक क्या क्या डेवलपमेंट्स हुई हैं when we talk about the poverty estimates in India. कौन करता है वो तो आप मुझे बताने वाले हो। तो poverty एस्टिमेशन और इन इंडिया को हम दो एराज में डिवाइड कर सकते हैं, pre independence and post independence. Pre independence हमें बहुत ज्यादा जानने की जरूरत नहीं है, बस एक चीज जानने की जरूरत है कि सबसे फर्स्ट एफर्ट किसने मारा था। अभी मैं नाम लिखूंगी तो आपको याद आ जाएगा अपने आप। दादा भाई नौरोजी ने इंडिया में प्री इंडिपेंडेंस एरा में बेसिकली उन्होंने किया था। That, that he was the first person जिन्होंने एक एफर्ट मारा था to calculate the level of poverty in India. बस इतना पता होना चाहिए, he was the first person to make such an effort. अब चलते हैं पोस्ट इंडिपेंडेंस एरा में, ठीक है ना। पोस्ट इंडिपेंडेंस एरा में because government के सिर पर सब कुछ पड़ गया था, ब्रिटिशर्स चले गए थे, पहले तो वो सरकार चलाते थे, भाई अब सब कुछ हमारे हाथ में आ गया था। तो अब गवर्नमेंट ने मल्टीपल अटेम्प्ट्स मारे in order to define and talk about the poverty. तो अब हम कुछ कुछ कमिटीज पढ़ लेते हैं, ठीक है ना। इन कमिटीज का नाम आपसे कैसे पूछा जा सकता है कि भाई इस कमिटी का मेन, अ, रिकमेंडेशन क्या था, या फिर आपसे इस तरीके से क्वेश्चन पूछा जा सकता है प्रीलिम्स में भी कि ये जो, अ, सुरेश तेंदुलकर कमेटी है, it was in relation to which of the following, poverty line estimation, GDP estimation, banking reforms या, अ, capital conversion, uh, capital account convertibility. तो you should know कि जो सुरेश तेंदुलकर कमेटी थी that was in relation to poverty line estimation, ठीक है। चलो तो आज, आज तक जो कमिटीज बनी है, सबसे पहले V M Dandekar and Neelkanth Rath committee 1960s around form हुई थी। <coughs> इन्होंने बेसिकली क्या किया था, they established a daily minimum caloric intake. इन्होंने डेली मिनिमम कितनी कैलोरीज चाहिए जीने के लिए, इन्होंने निकाला भैया 2250 कैलोरीज चाहिए, and use this figure to calculate the required monetary amount to, uh, buy these calories, ठीक है ना। 2250, uh, कैलोरीज चाहिए, चाहे वो मेल हो फीमेल हो बच्चा हो। तो आप सोचो बच्चे को थोड़ी 2250 कैलोरी चाहिए, ये तो एक एडल्ट को चाहिए, हो सकता है उसमें भी ये मेल को चाहिए हो, फीमेल को इससे कम कैलोरीज चाहिए हो। बट ये जो, अ, वी एम दांडेकर कमेटी थी, इन्होंने बोला भैया 2250, एक फिगर निकाल दिया 2250 कैलोरी, अब इस कैलोरी को खरीदने के लिए जितने पैसे चाहिए भाई वो निकाल लो, and that is what is poverty line, ठीक है। इनके अकॉर्डिंग ऑलमोस्ट राइट 40% लोग इन रूरल एरिया जो हैं पर under below poverty line, and, uh, कितना 50% लोग in urban area poverty line के नीचे थे, ठीक है जी। फिर वाई के अलग फोर्स आई <clears throat> 73-74 में, इन्होंने डिवाइड किया, क्या इन्होंने बोला कि भाई रूरल एरिया में लोगों का जो फिजिकल या लेबोरियस वर्क होता है वो ज़्यादा होता है, वहां पे 2400 कैलोरीज चाहिए, अर्बन एरिया में थोड़ी कम कैलोरीज चाहिए।
ठीक है ना। <coughs> अभी तक क्या हो रहा था आप देखो ना, कैलोरी कैलोरी पे ही बात हो रही थी, और चीजों से मतलब ही नहीं है बिजली पानी से। क्यों? क्योंकि उस टाइम था भैया खाना मिल जाए दो टाइम उतना ही बहुत है। तो भाई वाई के अलग कमेटी ने अलग क्या किया, उन्होंने ये अलग किया कि इसको अलग कर दिया। 2250 नहीं नहीं, एक नंबर नहीं होना चाहिए, रूरल एरिया के लिए अलग होना चाहिए, अर्बन एरिया के लिए अलग होना चाहिए। ठीक है जी, बहुत बढ़िया, कुछ डेवलपमेंट करी हमने, और उसका जो भी अमाउंट आएगा वो अपन poverty लाइन। फिर 73-74 में ही एक लकड़ा वाला कमेटी, ठीक है ना, वो आई, उनने बोला कि नहीं भाई कैलोरी कंजम्पशन से अक-, अकेले बात नहीं पड़ेगी, हमें कुछ और चीजें भी चाहिए, हमें बिजली चाहिए, हमें पानी चाहिए, एग्जाम्पल हमें क्या क्या चाहिए, हमें क्लोथिंग चाहिए, हमें शेल्टर चाहिए, इसका खर्चा भी तो जोड़ो, सिर्फ दो टाइम खाना होना अपने आप में सफिशिएंट नहीं है, ये खर्चे भी तो जोड़ो। तो आपको क्या चीज़ याद रखनी है कि यहाँ तक तो सिर्फ कैलोरी की बात हो रही थी, लकड़ा वाला जो कमेटी थी that was the first committee जिन्होंने बोला that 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 went beyond calorie consumption. Lakdawala committee was the first committee that went beyond calorie consumption. फिर आए जी हमारे सुरेश तेंदुलकर कमेटी, ठीक है ना। अच्छा ये सीक्वेंस भी याद कर लेना भैया कौन सी कमेटी, क्योंकि पता नहीं होता प्रीलिम्स में कहाँ से पटक के घूम के क्वेश्चन आ जाए, तो क्यों हम चांस ले। तो पहले भाई डांडेकर कमेटी, फिर अपनी, अ, वाई के अलग कमेटी, फिर उसके बाद, अ, सु-, ये लकड़ा वाला committee and then Suresh Tendulkar. तो सुरेश तेंदुलकर कमेटी आई 2004-5 में। तो इन्होंने poverty लाइन नहीं बनाई थी, poverty line was not created by this committee, कोई poverty लाइन नहीं बनाई थी, दे फॉलोड लकड़ा वाला अप्रोच, बट इन्होंने अमाउंट निकाल के बताया। So the committee determined the poverty line as follows. Approach यही वाली थी, ये वाली कि calorie consumption plus clothing plus shelter, ठीक है। ब-, इन्होंने उसको क्वांटिफाई करके बताया कि रूरल एरिया में पूरे साल में 816 डॉलर चाहिए, सॉरी पर महीना, पर महीना 816 डॉलर चाहिए, <clears throat> about 27 dollars per day. Urban area, this is, this should be per year, या पर डे नहीं, पर ईयर होना चाहिए, ये पर ईयर होना चाहिए, ठीक है ना। एंड थाउजेंड डॉलर्स अर्बन एरिया में in order to survive. So they, they calculated the exact amount. फिर आई 2011-12 में Rangarajan committee. So they also use the method of calculating urban and rural poverty separately. इन्होंने भी अलग-अलग ही किया, एक तो सिर्फ इन्हीं का ही था, अगर आप ये देखोगे एक नंबर सिर्फ इन्होंने निकाला था। अब ठीक है, वो भी सीख रहे थे, इतने इवॉल्व नहीं थे, धीरे धीरे सब इवॉल्व करके सब समझदार हो गए, ठीक है ना। इन्होंने क्या सजेस्ट किया, poverty line at the monthly expenditure for family of 5 क्या होना चाहिए, इतना, Poverty line कौन से बेसिस पे? मंथली एक्सपेंडिचर के बेसिस पे। कौन सी फैमिली? फैमिली ऑफ फोर नहीं, फैमिली ऑफ फाइव। कहीं आपको UPSC बोले नहीं फैमिली ऑफ फोर नहीं, फैमिली ऑफ फाइव। फिर अरविंद पग, पनगड़िया टास्क फोर्स, इनको क्या आ, काम दिया गया था? To identify individuals who are below poverty line, ठीक है ना। Firstly they continued with the Tendulkar poverty line, second switch to Rangarajan और other higher and rural urban poverty line, फिर third bottom thirty percent of population tracking over time. इतना डिटेल में नहीं जाना अपने को, नाम प्लस इनको काम क्या दिया गया था, ठीक है। एंड लास्ट नीति आयोग की एक टास्क फोर्स बनाई गई कि भैया बहुत हो गए इधर उधर, वाई के अलग लकड़ा वाला ये सब हो गए, तेंदुलकर जी भी हो गए, अब नीति आयोग ने बोला हम लेते हैं काम अपने हाथ में। तो 2017 में नीति आयोग जो है टास्क फोर्स है वो फॉर्म करी गई और उन्होंने जो है किसका फेवर किया था? तेंदुलकर लाइन को, ठीक है ना। They emphasize that poverty line will only be used to assess the progress in addressing poverty rather than identifying the poor for entitlement. इन्होंने ऑल टुगेदर एक नई डायमेंशन दी, जो नीति आयोग की टास्क फोर्स बनी, उन्होंने बोला कि poverty लाइन का एजेंडा हम ये नहीं होना चाहिए कि we'll identify who are below poverty line. The agenda of poverty line will be to identify कि गवर्नमेंट प्रोग्राम्स जो poverty इरेडिकेशन के लिए आए थे उन्होंने कितनी प्रोग्रेस अचीव करी है। To assess the progress in addressing the poverty rather than identifying the poor is the main highlight of this <clears throat> task force. And what did they use? <coughs> They used socio-economic caste census. तो एक socio-economic caste census हुआ था 2011 में, उसको आधार बनाया एंड उसके बेसिस पे to track the progress of the poverty eradication efforts done by the government. तो ये कुछ कुछ poverty एस्टिमेशन के एफर्ट्स हमारे कंट्री में डाले गए थे, ये आपको पता होने चाहिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट इज प्रॉब्लम्स। इसमें देखें <clears throat> प्रॉब्लम्स क्या थी इन मेथोलॉजीज के साथ। प्रॉब्लम ये थी आउटडेटेड poverty लाइन है, poverty लाइन सिर्फ कंजम्पशन के बेसिस पे बात करे जा रहे हो, फिर poverty लाइन जो अमाउंट निकाला है वो लो है, फ्लॉड कंजम्पशन, कंजम्पशन आप बहुत कम चीजों का मान रहे हो, ठीक है ना, जबकि हम कंजम्पशन और भी बहुत सारी चीजों का करते हैं। प्लस यूनिडायमेंशनल व्यू, यूनिडायमेंशनल कैसे, सिर्फ खाने को, कैलोरी इनटेक को, मिनिमम कंजम्पशन एक्सपेंडिचर को दे, देखा जा रहा है। बट अब सिर्फ उतनी बात नहीं रह गई है poverty की, ये तो हमने चैप्टर नाइन में ही सीख, चैप्टर नाइन्थ स्टैंडर्ड की एनसीईआरटी में ही सीख लिया था कि now poverty can not be seen from a unidimensional और अ लिमिटेड लेंस, हमें एक ब्रॉड लेंस से देखना होगा। इसलिए to resolve such issues Following approaches were followed. तो सोशो इकोनॉमिक कास्ट सेंसस लेके आए, <coughs> multi dimensional poverty index, Amartya Sen's capability approach on poverty. तो ये, ये इसके ऊपर रिकमेंडेशंस है, सजेशंस हैं कि इसके ऊपर जो फ्लॉज निकल के आए, ठीक है ना। So if I see socio economic caste census, तो फर्स्ट टाइम सोशो इकोनॉमिक मतलब कास्ट बेस्ड सेंसस इंडिया में 2011 में हुआ था। किसके द्वारा किया गया था? मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट के द्वारा किया गया था। The focus was to gather <coughs> the focus was to gather data on wide range of socio, social and economic factors affecting the household. The data collected through the first paperless census was then integrated into major schemes. जो इससे डेटा निकल के आया था ना, उसके बेसिस पे डेटा बहुत सारी स्कीम्स के लिए डेटा यहाँ से आइडेंटिफाई किया गया था, जैसे स्कीम लाइक एमजी नरेगा, जिसमें 100 डेज ऑफ, uh, वर्क अश्योर किया जाता है रूरल हाउस होल्ड्स को। The census follow, the census followed the rule from, uh, SR Hashim Committee and provided criteria for automatic inclusion and exclusion from BPL. तो अच्छा, बेसिकली सोशो इकोनॉमिक कास्ट सेंसस में क्या हुआ था, <clears throat> कुछ पैरामीटर्स बनाए गए थे। मतलब अगर आप, अगर, अगर आपके घर में स्कूटर है, हम फिर ये नहीं देखेंगे आप दो टाइम खाना खा रहे हो कि नहीं खा रहे हो। अगर आपके घर में स्कूटर खड़ा है, that means you are immediately above the poverty line. भाई स्कूटर खड़ा है, मजाक थोड़ी है। एग्जाम्पल दे रही हूँ, मान लीजिए आपके पास पासपोर्ट्स हैं, वीजा स्टैम्प भी लगी हुई है उसमें किसी देश की, ठीक है ना, घूम के आए हो बाहर, और आप क्लेम कर रहे हो कि आप बिलो poverty लाइन हो। Is it, is it, is it something real to believe? Do you want me to buy this argument? No, I will not buy. तो ये जो कमेटी है ना, इन्होंने क्या किया था, कुछ क्राइटेरियाज, अगर आपके घर में ये ये चीजें हैं या ये ये चीजें नहीं है, आप इमीडिएटली बिलो poverty लाइन हो, हम आप पे इफ एंड बट लगाएंगे नहीं। <coughs> बट अगर आपके घर में इनमें से कोई भी कंडीशन फुलफिल हो रही है, जैसे आपके घर में कोई टू व्हीलर खड़ा है, आपके घर में फोर व्हीलर खड़ा है, ठीक है ना, आप इमीडिएटली जो ये थ्रेशोल्ड है इसके ऊपर हो, आपको बिलो poverty लाइन वाले बेनिफिट्स नहीं मिलेंगे। तो इन्होंने इस बेसिस पे इन्होंने छोड़ दिया था कि हम आपके एक एक घर जाके मिनिमम कंजम्पशन एक्सपेंडिचर निकालेंगे, ये निकालेंगे, उन्हें नहीं, क्राइटेरिया देंगे, कुछ क्राइटेरियाज फॉर इंक्लूजन एंड कुछ criterias for exclusion from the poverty line. ठीक है, ये कहाँ हुआ था? सोशो इकोनॉमिक कास्ट सेंसस के बेसिस पे हुआ था। फिर आया मल्टी डायमेंशनल poverty इंडेक्स, ये डेवलप किया गया था यूनाइटेड डेवलपमेंट प्रोग्राम द्वारा। इनफैक्ट अब नीति आयोग भी कैलकुलेट करती है, अ, multi dimensional poverty index for India, right. So basically इन्होंने बोला कि भैया जो ये poverty है ना, इसको एक तरीके से नहीं देखना है, एक डायमेंशन से नहीं देखना है। There are three ways, three pillars, education, health and standard of living के बेसिस पे हम poverty को अप्रोच करेंगे। <coughs> It says not having sufficient income should not be the only criteria.
<coughs> इनकम के बेसिस पे आप सिर्फ, अ, कंक्लूड नहीं कर सकते। मान लीजिए इनकम है बट उसके बाद भी आपके पास एजुकेशन की अफोर्डेबिलिटी, एक्सेसिबिलिटी नहीं है, आपका स्टैंडर्ड, आपके पास खाना है दो टाइम का, लेकिन अभी भी आपके घर में पीने के लिए साफ पानी नहीं आता, या आपके घर में टॉयलेट नहीं है, या आपके आसपास हेल्थ सर्विसेज नहीं है, स्टिल ऑल्सो आप क्या हो, आप poverty की डेफिनेशन या कैटेगरी में ही आते हो। That is what multi dimensional poverty index, अ, जो है वो कहता है। ठीक है, किसके द्वारा डेवलप किया गया है ये आपको पता होना चाहिए। फिर लास्ट आता है अमर्त्य सेन्स कैपेबिलिटी, अ, अप्रोच। तो ये Amartya Sen, needless to say, Nobel laureate हैं इंडिया, ठीक है। इन्होंने बोला कि ये सारी जो कैलकुलेशन है ना, ये सब छोड़ दो, the government's entire focus, government का सारा ध्यान कहाँ होना चाहिए, एक इंडिविजुअल की कैपेबिलिटी बढ़ाने या एनहांसमेंट में। क्योंकि कब तक ये मंथली एक्सपेंडिचर को सप्लीमेंट करने के लिए फ्री राशन बांटते रहोगे और फ्री फूड ग्रेन्स बांटते रहोगे, सब्सिडी बांटते रहोगे? नहीं, नहीं, अपने आप आपका जो सारा फोकस है कहाँ होना चाहिए कि एक इंडिविजुअल की स्किलिंग, उसके एम्पावरमेंट, उसके सशक्तिकरण में। एम्पावरमेंट इज व्हाट, सशक्तिकरण। तो एक इंडिविजुअल का सशक्तिकरण करो, उसको एम्पावर करो ताकि वो अपनी कैपेबिलिटीज को रियलाइज करे, अपने पोटेंशियल को अचीव करे, फिर अपने आप वो पर्सन विल फेच और will, will fetch, will fetch the best for himself और हरसेल्फ। अपने आप वो अचीव कर लेगा, अपने आप उसको फिर और सहायता की जरूरत नहीं है। लेकिन आप एक इंसान के ऊपर, एक व्यक्ति के ऊपर मेहनत करो, उसकी कैपेबिलिटीज के ऊपर मेहनत करो। ये अप्रोच बोलती है ये वेलफेयर प्रोग्राम जो है ना, ये सारी चीजें छोड़ दो। कब तक घरों में राशन डलवाओगे, कब तक घर में फ्री बिजली पहुंचाओगे? लोगों को एम्पावर करो ताकि कल को वो अपने लिए खुद जॉब ढूंढे या अपने लिए खुद जॉब क्रिएट करें, तो ये सब चीजों की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। That was the approach which was propagated, which was advanced by whom? Amartya Sen. इनको, अ, बेसिकली, अ, अ, पुरस्कार, नोबेल पुरस्कार भी मिला था। फिर उसके बाद इंडिया से एक और, अ, अभी आज से तीन चार साल पहले अभिजीत बैनर्जी थे, उनको भी poverty एस्टिमेशन के लिए रैंडम, अ, अ, रैंडम कस्टमाइज्ड ट्रायल्स, उसके लिए क्या मिला था, पा-, अ, जो, अ, अ, नोबेल, अ, अ, प्राइज मिला था, ठीक है ना। तो <clears throat> again he, he talked about the poverty only, ठीक है जी। तो हम फिर से पीछे एक बार रिवाइंड करते हैं थोड़ी स्टोरी, ताकि वो जो हम ढांचा आगे से आगे बनाते जा रहे हैं ना, एक बार उसको देखना जरूरी है पीछे जाके। हमने स्टार्ट किया था ब्रीफ इंट्रोडक्शन, फिर हमने बात करी what is poverty, types of poverty, absolute and relative, ठीक है ना। एब्सोल्यूट poverty पता लगाने के तरीके अलग अलग रेशियोज हैं, ठीक है ना। फिर क्या क्या कमिटीज इंडिया में poverty लाइन एस्टिमेशन कौन करता है, क्या क्या committees, how has the poverty line evolved, फिर उसके साथ कमियां क्या क्या थी, ठीक है ना। यूनिडायमेंशनल था, सिर्फ इनकम को कंसिडर करता था, फ्लॉड अप्रोच थी, ठीक है भैया। उसके ऊपर तुम बताओ सजेशंस क्या है, उन्होंने बोला हाँ है ना सजेशंस हमारे पास, मल्टी डायमेंशनल poverty इंडेक्स है मेरे पास, मेरे पास अमर्त्य सेन के सजेशंस हैं, ठीक है ना, मेरे पास सोशो इकोनॉमिक कास्ट सेंसस हैं कि तुम्हारे घर स्कूटर खड़ा है immediately out of poverty line, तुम्हारे घर दो टाइम, या तुम्हारे घर मान लीजिए there is no one या everyone is agriculture dependent with no male, only female is running the house, आप बिलो poverty लाइन हो। तो कुछ क्राइटेरियाज ऑफ इंक्लूजन एक्सक्लूजन निकाले, ये लो मेरे सजेशन, ठीक है। तो इतनी आगे हमारी स्टोरी जो है बढ़ चुकी है, ठीक है ना। अब हम चलेंगे, अब हम चलेंगे जी कहाँ, अब हम चलेंगे inequality की तरफ। अच्छा नहीं नहीं sorry, the debate of universal basic income, एक ये डिबेट भी बहुत टाइम्स चल रही है। तो कुछ इकोनॉमिस्ट्स बोलते हैं जी ये जो प्रोग्राम है ना, अलग अलग फार्म लोन वेवर दे रहे हो, कभी सब्सिडी दे रहे हो सिलेंडर पे, कभी फ्री में इलेक्ट्रिक मीटर लगा के दे रहे हो, कभी टॉयलेट बना के दे रहे हो, कभी राशन शॉप से फ्री फूड ग्रेन बांट रहे हो, कभी तीन रुपए में चावल, दो रुपए में अनाज, ये सब बांट रहे हो, ये सब बंद कर दो, ठीक है ना। जितनी जनता है देश में उसको हाथ में एक बेसिक मिनिमम इनकम पकड़ा दो, इररिस्पेक्टिव कि वो गरी-, गरीब है, अमीर है, शहर में रह रहा है या अर्थ पे रह रहा है या मार्स पे रह रहा है, आप अपने देश के सारे नागरिकों को एक बेसिक इनकम पकड़ा दो and let them do whatever they want to do, ठीक है ना। बिकॉज क्या अज्यूम कर रहे हैं कि भाई वो अपना सबसे वही पैसा स्पेंड करेगा जहां उसकी सबसे ज्यादा भलाई होगी। तो ये सारे झंझट छोड़ो एंड एक बेसिक मिनिमम इनकम पकड़ा दो। तो इसके बारे में on off on off debate चलती रहती है। 2016-17 का जो इकोनॉमिक सर्वे है उसमें भी इसके ऊपर काफी बड़ी, अ, चर्चा हुई थी कि what should be done about this, ठीक है। सो एंड अच्छा ऑल्सो कुछ कुछ स्टेट्स जैसे तेलंगाना, जैसे मध्य प्रदेश, इन्होंने इसके ट्रायल रन्स भी किए हैं। तेलंगाना ने 2000 रुपये हर एक इंसान को फ्री में मतलब दिए थे। तो यूनिवर्सल बेसिक इनकम में यार बेसिकली गवर्नमेंट आपसे बदले में कुछ एक्सपेक्ट नहीं कर रही है, ठीक है ना, बस दे रही है महीने का। अब आप देख लो क्या करना है, उससे खाना खाना है, उससे मैकडॉनल्ड खाना है, क्या करना है। So it is a concept of <coughs> periodic cash payment, unconditional है ये, delivered to everyone else on an individual basis without anything in return. हमें कुछ नहीं चाहिए रिटर्न में, आप पकड़ो, नाउ स्पेंड वेयर, अपने आप एजुकेशन, अपनी हेल्थ सर्विसेज किसी में भी लगाओ, ठीक है ना। तो अब सिंस इसके ट्रायल रन्स भी किए गए, तेलंगाना में भी हुआ, कुछ फायदे निकल के आए एंड कुछ शॉर्टकमिंग्स निकल के आए। तो debate in favour is it may provide freedom to spend as per own choice. भाई एलपीजी सिलेंडर पे सब्सिडी मिली है तो वो एलपीजी सिलेंडर खरीदने में यूज करनी पड़ेगी, ठीक है ना। अब मुझे नहीं खरीदना एलपीजी सिलेंडर, हो सकता है मुझे माइक्रोवेव खरीदना है, तो अब मैं क्या करूँ, माइक्रोवेव पे तो कोई सब्सिडी नहीं है, तो अब ये ठीक है यूनिवर्सल बेसिक इनकम पकड़ा दी है दो हज़ार रुपये महीना, लो इंस्टॉलमेंट पे ले लो माइक्रोवेव, ठीक है। So it may provide freedom to spend as per our own choice. Could be solution to technology induced unemployment. Technology induced unemployment क्या होती है, अचानक से आपके कंट्री में टेक्नोलॉजी बूम आया है, ठीक है ना, man power is being replaced by, मतलब labour intensive industry is being replaced by capital intensive industry. तो लेबर कहाँ जाए, कैपिटल मशीनरी लगा दी है हर काम के लिए, मशीनरी, पिज्जा बनाने के लिए, पिज्जा सर्व करने के लिए, तो वो जो वेटर था उसकी नौकरी गई, वो तो बेचारा अनएम्प्लॉयड हो गया, पूरे सारे डोमिनोज सब निकाल दिए सबको। तो टेक्नोलॉजी की वजह से जो बेरोजगारी हुई है क्रिएट, उसको कर्ब करने में हेल्प कर सकता है। मे प्रमोट सोशल जस्टिस, भाई जे <coughs> मे इम्प्रूव फाइनेंशियल इंक्लूजन, क्योंकि यूनिवर्सल बेसिक इनकम बांटने के लिए सबके खाते खुलाने पड़ेंगे बैंक अकाउंट में, तो बैंक अकाउंट में सबका खाता खुलेगा तो मतलब सब सब फाइनेंशियल इंक्लूजन होगा। Easy to monitor one scheme then launch multiple. भैया इतनी सारी स्कीम चल रही हैं, इतनी दिमाग ही क्यों लगाना, एक स्कीम है, एक एक ही एक स्कीम है पूरे देश में, आराम से उसका निकालेंगे खर्चा और बांट देंगे। तो ये तो हो गई उसके फेवर में argument. The debate against difficulty in assessing the share of centre and state. लड़ अब कौन कैसे खर्चा निकालें कि कितना इसमें से सेंटर देगी कितना स्टेट देगी। फिर उसके बाद कुछ लोग इसका दुरुपयोग भी करते हैं, misuse of funds by the beneficiaries. कोई अब कोई क्या, बहुत सारे खुराफाती लोग होते हैं, आपको दो हज़ार रुपये मिलेगा, आप आप कौन से जाके अपने जरा विटामिन सी और विटामिन ए की गोलियां खाने वाले हो, जाके डोमिनोज पे तो खर्च कर दोगे। तो ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो थोड़े रंगीन मिजाज के होते हैं, वो बीड़ी तंबाकू, दो हज़ार रुपये आ रहे हैं मुफ्त के, आओ भैया पहले दो सिगरेट पीते थे दिन की, अब तीन पियेंगे चार पियेंगे, क्या जा रहा है, दो हज़ार रुपये आ रहे हैं, ठीक है ना। प्लस ये अप्रोच ये भी कहती है कि भाई जिनके पास ऑलरेडी पैसा है उनको दो हज़ार रुपये और क्यों दे रहे हो, <coughs> पैसा उन्हीं को पहुंचाओ ना जिनके पास है ही नहीं कुछ भी, जिनके पास ऑलरेडी करोड़ों अरबों रुपए पड़े हैं या लाखों रुपए महीने की सैलरी है, उनको क्यों तुम दो? क्योंकि यूनिवर्सल बेसिक इनकम मींस आप सबको irrespective of caste, colour, creed, social status, economic status, आप उसको दो हजार रुपए दे रहे हो। बट ये ये आगे भाई आप भी कहोगे जिसके पास इतना पैसा उसको दो हजार रुपए तुम दे भी दोगे और तो क्या, nothing, nothing will happen, no, it will make no difference to that person, but it will certainly make a difference to that family जहां पे शायद दो वक्त की रोटी भी नहीं है। तो funds should be diverted to that family जहां पे दो वक्त का रोटी भी नहीं है, ठीक है ना। ऑल्सो <clears throat> क्योंकि अब बोला गया है कि यूनिवर्सल बेसिक इनकम लाएंगे तो सारी स्कीम्स बंद कर देंगे। मान लीजिए इफ यूनिवर्सल बेसिक इनकम वाली जो स्कीम है it goes wrong miserably, fail हो जाती है, we do not have any fall back option. कहाँ जाएंगे? फिर से नई स्कीम्स लेके आएंगे? नहीं, we do not know. <coughs> So yes, these are the debates against it. इस पे एक बार शायद 2015 में क्वेश्चन आ चुका है। यू नेवर नो कब इस पे से वापस मेंस में किसी भी साल ये, uh, some this is a very evergreen topic, hot favourite topic, हमेशा कभी ना कभी कोई ना कोई मंत्री इसको पार्लियामेंट में उठा के बैठे ही होते हैं, तो कब ये, uh, स्पार्क पकड़ ले, कब ये न्यूज में फिर से आ जाए। So you should be prepared with this topic, that is the topic of universal basic income, ठीक है ना। चलो जी, इसके साथ हमारा जो poverty है ना वो तो हो गया खत्म। अब हम चलते हैं inequality, which is the last topic for the day. <coughs> अच्छा, कैसा लग रहा है तुम लोगों को? इजी लगा? चीजें समझ आई? आई होंगी भाई, क्यों नहीं आई होंगी? अपने फेवरेट टीचर से पढ़ रहे हो, हो हूँ कि नहीं हूँ मैं तुम्हारी फेवरेट? I know मैं तुम्हारी फेवरेट हूँ, तुम बोल नहीं पाते हो, बट लेकिन मैं समझ आती हूँ, ठीक है। चलिए jokes apart, but I believe कि तुम लोगों के दिमाग में एक ढांचा क्रिएट हुआ होगा with respect to, uh, poverty, right? चलो, poverty के साथ साथ एक प्रॉब्लम आती है inequality की। तो अब छोटा सा टॉपिक है जिसमें हम दो छोटे छोटे, अ, ग्राफ्स पढ़ेंगे एंड आज का जो हमारा लेक्चर है उसको खत्म करेंगे। कल हम देखेंगे अनएम्प्लॉयमेंट, बेरोजगारी के बारे में, ठीक है ना। तो अभी तुम लोग खुद को बेरोजगार फील करते होगे, बट जबकि तुम बेरोजगार हो नहीं हो, वो मैं बताऊंगी कि तुम लोग बेरोजगार क्यों नहीं हो और अगर हो तो हो क्यों हो, ठीक है ना। चलो, तो अभी हम inequality के बारे में पढ़ रहे हैं। What is inequality? Inequality is the gap between rich and poor. वही इन, अगर दोनों इक्वल हैं तो इक्वालिटी, दोनों इनइक्वल है, तुम्हारे पास ज्यादा है मेरे पास कम है, तो we are not equal, we are not at par, we are unequal. So the gap between rich and poor is referred to as inequality. It also indicates the disparity. Inequality का मतलब ये नहीं होता कि तुम्हारे पास कम है मेरे पास ज्यादा है। It also, it also shows the gap, it also shows the gap that exists in the distribution of economic assets and income. जो गैप सोसाइटी में एग्जिस्ट होता है, we will not go what are the reasons for that, ठीक है ना, क्योंकि बार-बार अगर रीजंस बैक एंड फोर्थ, हमें अभी inequality की डेफिनेशन समझनी है, कॉन्सेप्ट को समझना है। <clears throat> जो डिफरेंस एग्जिस्ट कर रहा है कि किसी के पास ज्यादा जमीन है, ज्यादा गाड़ियां हैं, रीजन नहीं है, अभी है, और मेरे पास एक भी नहीं है, that is what is inequality. Income में डिफरेंस है, सोशल स्टेटस में डिफरेंस है, इकोनॉमिक असेट्स में डिफरेंस है, that is what is inequality. <coughs> ठीक है, अब क्या देखना है हमें, बेसिकली inequality को हम कैसे मापते हैं, कैसे मेजर करते हैं। तो उसके लिए हम एक लॉरेंस कर्व को पढ़ेंगे और एक गिनी कॉफी, कुछ लोग जिनी बोलते हैं, कोई लोग गिनी बोलते हैं, ठीक है ना। तो हम एक लॉरेंस कर्व देखेंगे। सो बेसिकली लॉरेंस कर्व क्या है? लॉरेंस कर्व एक ग्राफिकल प्रेजेंटेशन है ये जो ग्राफ है बेसिकली ये बताता है कि <coughs> कितनी प्रतिशत जनता के पास कितनी प्रतिशत इनकम है। या आपने बहुत बार सुना होगा कि आ, हमारे देश में एक परसेंट जनता के पास ही मैक्सिमम इनकम है, बाकी जो निन्यानवे प्रतिशत जनता है या नब्बे प्रतिशत जनता है उनके पास सिर्फ एक परसेंट इनकम है, ठीक है ना। और इजी करके समझाऊं, एक बंदा है वो पिज्जा के सारे स्लाइस खा जाता है और जो बाकी सारे बैठे हैं उसको एक भी पिज्जा का स्लाइस नहीं मिला। This is what is inequality and that is what is happening in our country कि एक कुछ लोग हैं, कुछ मुट्ठी भर लोग हैं, उनके पास देश की सारी इनकम कॉन्सेंट्रेटेड है, वेराज जितनी मेजोरिटी जो आप जैसे मुझ जैसे आम लोग हैं उनके पास बहुत ही कम हिस्सा आता है उस पिज्जा का। तो ये लॉरेंस कर्व वो ही बताता है कि किसके हाथ में कितना हिस्सा आ रहा है पिज्जा का, ठीक है। तो देखें जरा, तो <clears throat> यहाँ पे हम देख रहे हैं on this X axis cumulative percentage of households, ठीक है ना, ये जनता, कितनी जनता, ठीक है ना, ये देख रहे हैं हम इनकम, यहाँ पे हम देख रहे हैं वाई एक्सिस पे इनकम। तो प्लॉटिंग करें तो आप देखो ये है लॉरेंस कर्व, ठीक है ना। <clears throat> ये जो लाइन है जो 45 डिग्री पे बनी हुई है, this is line of perfect equality. What is this? Line of perfect equality. मतलब एकदम 20% जनता उसके पास 20% इनकम है, 100% जनता 100% इनकम है, 50% जनता 50% इनकम। पूरी देश की जो इनकम है 50% इनकम 50% लोगों के पास, 60%। लाइन ऑफ परफेक्ट इक्वालिटी, जितनी परसेंटेज ऑफ पॉपुलेशन उतनी परसेंटेज ऑफ इनकम, ठीक है ना। So that is 45 degree equality show कर रहा है। लॉरेंस कर्व क्या शो कर रहा है? लॉरेंस कर्व शो कर रहा है कि कितनी inequality है, ठीक है ना। अब देखते हैं, ये लॉरेंस कर्व है, ये मैंने खींचा। अब ये देखो ना, बीस परसेंट, बीस परसेंट लोग के पास कितनी इनकम है, ये देखो लेस देन ट्वेंटी परसेंट, ये देखो चालीस परसेंट, चालीस परसेंट जनता, उनके पास भी कितनी, चालीस, मतलब देश में चालीस परसेंट पॉपुलेशन के पास कुल बीस परसेंट भी इनकम नहीं है। मतलब यहाँ पे चालीस, ये मान लो टोटल इनकम है सौ रुपए, एक कंट्री की टोटल इनकम है सौ रुपए, तो चालीस प्रतिशत लोगों के पास बीस रुपए से भी कम है। और चलो आगे, साठ प्रतिशत जनता, साठ प्रतिशत जनता कितना बैठ रहा है ये देखो, Less than forty percent of the income. Forty, सौ रुपए का चालीस प्रतिशत कितना हो गया? चालीस रुपए। साठ परसेंट लोग कितने में एडजस्ट हो रहे हैं? चालीस रुपए से भी कम। मान लो ये पैंतीस रुपए है, पैंतीस रुपए को ही आपस में साठ परसेंट लोगों ने बांटा हुआ है। ठीक है, एट्टी, यहाँ पे चलो <clears throat> अस्सी प्रतिशत जनता less than sixty percent of the income. So this is what is being shown by the Lorenz curve कि भैया कितनी प्रतिशत जनता के पास कितनी प्रतिशत इनकम है। ठीक है, चलो तो ये हो गया हमारा लॉरेंस कर्व। अब हम बात करेंगे, अच्छा अब मान लेते हैं, अब मान लेते हैं ये जो लॉरेंस कर्व बना हुआ है, ये जो लॉरेंस कर्व बना हुआ है, मैं मान लेती हूँ ये लॉरेंस कर्व एग्जैक्टली इसी पे बना हुआ है, लाइन ऑफ इक्वालिटी के बीच में, लाइन ऑफ इक्वालिटी के ऊपर ही आ रहा है मेरा Lorenz curve. What does it show? सोच के देखो, लॉरेंस कर्व बिल्कुल लाइन ऑफ इक्वालिटी के ऊपर आ रहा है। What does it show? It shows that there is perfect equality that exist in society. मान लीजिए ये लॉरेंस कर्व बिल्कुल ऐसे हो, इसके ऊपर, आपके एक्स एक्सिस के ऊपर, it shows there is hundred percent inequality. It shows there is hundred percent inequality. ठीक है जी। अच्छा, सो लॉरेंस कर्व एक चीज और बता देती हूँ, ये उन्नीस सौ पाँच में बनाया गया था। उन्नीस सौ पाँच में इसका, अ, जो है ये बनाया गया। फिर अब बात करते हैं जिनी कॉफिशिएंट की, है ना। So Gini coefficient was developed in nineteen hundred twelve by Corrado Gini. ये जो जिनी कॉफिशिएंट है, it measures the degree of inequality between zero to one. ये बोलता है कितनी प्रतिशत, वहां पे तो प्रतिशत कितनी inequality एग्जिस्ट कर रही है, ठीक है ना। सो जीरो, इफ अब कैलकुलेशन करके मैं बताऊंगी कैसे, अगर जीरो आता है so it shows perfect equality, zero is perfect equality and one shows perfect inequality. अब इसका कैलकुलेशन करने का भी तरीका है ग्राफ में। कैलकुलेशन करने का तरीका होता है A divided by A plus B. अब ये फॉर्मूला जो है इसमें आपको जाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अभी ऐसे ही सोचते रह जाओगे क्या हुआ क्या नहीं हुआ। You do not have to think that way. आपको क्या चीज जिनी कॉफिशिएंट में बात करनी, बा, याद रखनी है कि जिनी कॉफिशिएंट में इक्वालिटी को बताया गया जीरो से, कि भाई कैलकुलेशन करके अगर नंबर आता है जीरो तो दैट शोज परफेक्ट इक्वालिटी, कोई भेदभाव नहीं है सोसाइटी में। अगर नंबर आता है वन, भैया भेदभाव ही भेदभाव है सोसाइटी में, ठीक है ना। तो ये स्केल बन गया ना जीरो टू वन का, जीरो से लेके वन तक का।
सो द मोर, मान लीजिए कोई फिगर आता है 0.35, एक फिगर आता है कैलकुलेशन करके 0.65, inequality कहाँ पे है ज्यादा? Inequality यहाँ पे है ज्यादा। So the more is number towards 1, that means it is more towards inequality. बस। So higher the Gini coefficient, the more is the gap between rich and poor in the country. भाई जितना नंबर 1 के पास है, क्योंकि 1 शोज परफेक्ट inequality, तो नंबर जो मैंने फॉर्मूला लगाया, जो आपको जानने की जरूरत नहीं है, फॉर्मूला लगा के जो नंबर आता है, if it is nearer to 1, that shows perfect inequality, sorry, that shows more of disparities, more of inequality in the society. बस इतना समझना था आपको, इतना भी पढ़ लोगे, आंसर लिख लोगे तुम लोग, कहाँ पे, प्रीलिम्स और मेंस में दोनों में लिख लोगे। तो दो क्वेश्चन पूछे थे मैंने तुम लोगों से, कमेंट बॉक्स में उसका जवाब जरूर देना, क्योंकि मेरे को लाइक दबाना होता है, मुझे देखना होता है कितने बच्चे जो है जवाब दे रहे हैं। नेक्स्ट क्लास में हम मिलेंगे टॉकिंग अबाउट अनएम्प्लॉयमेंट, ठीक है ना, what are the problems of it, various concepts related to, related to unemployment, ठीक है ना। तो स्टूडेंट्स बस इसी तरीके से लगे रहना, वॉच, मतलब watch this series, because I can vouch for that कि तुम भले ही थोड़ा सा टाइम निकाल के या स्पीड बढ़ा के देखोगे तो तुम economy में if not hero but yes you will be in a very better position. धीरे धीरे छोटे छोटे स्टेप्स लोगे तो एकदम से बर्डन भी नहीं आएगा economy का, और धीरे धीरे आई होप जो ये फियर है ये भी एलिमिनेट हो जाएगा, ठीक है। तो मिलते हैं कल, uh, talking about unemployment, and stay blessed and God bless you all. Goodbye.